हाँ, मुझे पता है आप लोगों के दिमाग में क्या चल रहा है, आज इस चैनल की याद कैसे आ गई। यार देखो, आपका जो गुस्सा है वो जायज़ है, लेकिन मैं आपकी माफ़ी का हकदार हूँ क्योंकि क्वालिटी में मैं कभी कमी नहीं आने दूंगा। कंटेंट हमेशा पावरफुल रहेगा। चलिए खैर, बात करते हैं आज की इस वीडियो की। आज मैं एक बार फिर से लेकर के आ चुका हूँ आप लोगों के लिए दस नए पीसी गेम्स जो कि आप लोग प्ले कर सकते हैं अपने उस लैपटॉप या फिर कंप्यूटर के अंदर जो कि पोटैटो पीसी है या फिर उसके अंदर बहुत कम रैम है, ग्राफिक कार्ड नहीं है, लेकिन ये सारे गेम यकीन मानिएगा आप लोग फुल सेटिंग्स में चला पाएंगे बड़े ही मजे के साथ में। अगर ये वीडियो अच्छी लगती है तो करिएगा लाइक। चैनल पे अगर आप लोग पहली बार आ रहे हैं तो जल्दी से आइए प्रोटेक यूट्यूब चैनल को, एक्चुअली में gamerstalk यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए फिर इस धमाकेदार वीडियो को करते हैं स्टार्ट एंड बात करते हैं फर्स्ट गेम की जो निकल करके आता है Rambo the video game. Rambo ये एक बड़ा ही पॉपुलर आर्केड स्टाइल का शूटिंग गेम है। इसको बनाया है पॉलिस स्टूडियोज ने और ये बहुत ही प्रसिद्ध फ्रेंचाइजी को बिलोंग करता है जो कि है रैम्बो फ्रेंचाइजी। जी हाँ, यहाँ पर आप लोग जॉन रैम्बो का किरदार प्ले करते हैं। इस गेम को अगर मैं वन मैन आर्मी कहूँ तो गलत नहीं होगा, क्योंकि जॉन रैम्बो बनने के बाद आप लोग लगातार फाइट करते चले जाएंगे दुश्मन की सेना से, गन्स चलाएंगे, चॉपर्स का सामना करेंगे और धमाकेदार एक्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और गेम की जो विजुअल और एक्सपीरियंस मिलने वाला है यानी कि ग्राफिक क्वालिटी, वो भी काफी कमाल की रहेगी। चलिए खैर, अब बात कर लेते हैं इसकी सिस्टम रिक्वायरमेंट्स की। और प्रोसेसर की अगर हम लोग बात करें तो आपको चाहिए कोर टू डुओ यानी dual core processor two point eight gigahertz तक का। रैम की अगर बात करें तो सिर्फ टू जी बी रैम में ही काम चल जाता है। एंड ग्राफिक्स कार्ड चाहिए to fifty six M B का, यानी कि जो सिस्टम में है उसमें गेम खेल सकते हो, डायरेक्ट एक्स टेन कंपैटिबल। बात करते हैं स्टोरेज की, यानी कि फाइल साइज लगभग आठ जी बी के आसपास का होने वाला है। और चलिए अब हम लोग बात करते हैं हमारे सेकंड गेम की जो निकल करके आता है Boiling Point Road to Hell. Boiling Point एक ओपन वर्ल्ड गेम आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगा, यानी कि यहाँ पर आप लोग कहीं पर भी जा सकते हैं, आसपास के एनवायरनमेंट में एक्सप्लोरेशन कर सकते हैं। फर्स्ट पर्सन गेम है, यानी कि शूटिंग का पूरा मजा आने वाला है। रोल प्लेइंग करने के लिए मिल जाएगी, आप लोग अपने कैरेक्टर के किरदार को निभाते हैं और स्टोरी में पूरे तरीके से खो जाते हैं। आपको मिशंस करने के लिए दिए जाएंगे, आप लोगों से करने के लिए कहा जाएगा, वो टास्क आप लोग कंप्लीट करेंगे एक निर्धारित समय पर। इसी तरीके से स्टोरी आगे आगे चलती रहेगी और इस स्टोरी के कंटिन्यूएशन को कंप्लीट करने में आप लोगों को बहुत मजा आएगा। इस गेम की सबसे मजेदार बातें मुझे लगती हैं, यहाँ पर आप लोगों को कार्स वगैरह चलाने के लिए मिल जाती हैं, ड्राइविंग कर सकते हो, आसपास घूम सकते हो। विजुअली भी गेम अच्छा लगता है, पोटैटो पीसी के हिसाब से तो मजेदार है। बात करें सिस्टम रिक्वायरमेंट्स की तो गाइस यहाँ पर आपके पास में जो प्रोसेसर होना चाहिए वो पेंटियम में भी चल जाएगा गेम। रैम पाँच सौ बारह एम बी होनी चाहिए, बहुत ही कम रैम में अच्छे से चल जाता है। डायरेक्ट एक्स नाइन कंपैटिबल कोई भी ग्राफिक कार्ड, यानी कि चाहिए नहीं, सिस्टम के अंदर प्रोसेसर बिल्ड ग्राफिक कार्ड में गेम चल जाता है। और फाइल साइज रहेगा two point eight G B का, यानी कि लगभग तीन जीबी का गेम है, आसानी से डाउनलोड भी कर लोगे। एंड चलिए फटाफट से बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं हमारे थर्ड गेम की जो निकल करके आता है rogue warrior. Rogue warrior primarily ये एक फर्स्ट पर्सन शूटिंग गेम है जिसके अंदर टैक्टिकल एलिमेंट्स मिल जाते हैं और मेन लीड कैरेक्टर नेवी में होता है। आपका मकसद ये है अपनी नेवी को जिताना, उनके दिए गए सारे कंट्रोल्स और कमांड्स को फॉलो करना। इसी के दौरान आप लोगों को वॉर की सिचुएशंस में किस तरीके से एक्शन लेना है वो ये गेम सिखाता है। उसी टाइप की सिचुएशंस बार बार आप लोगों के सामने आती हैं। यानी कि अगर आप लोग एक वॉर बेस्ड फाइटिंग गेम खेलना चाहते हैं जिसमें एक अच्छा फर्स्ट पर्सन एक्सपीरियंस मिल जाए तो ये गेम आप लोग ट्राई कर सकते हो। और अब हम लोग बात कर लेते हैं इसके सिस्टम रिक्वायरमेंट्स की। तो प्रोसेसर आप लोग को चाहिए कोर टू डुओ, रैम चलेगी सिर्फ और सिर्फ वन जीबी की, DirectX nine compatible graphic card होना चाहिए और फाइल साइज है फोर पॉइंट सिक्स जीबी का। और अब हम लोग बात करते हैं हमारी वीडियो में आने वाले फोर्थ गेम की जो निकल करके आता है बायोशॉक इनफाइनाइट। बायोशॉक इनफाइनाइट ये भी एक फर्स्ट पर्सन शूटर गेम है, लेकिन यहाँ पर कुछ चीजें आपको अलग देखने के लिए मिल जाती हैं। वो अलग चीजें क्या है? कॉम्बिनेशन ऑफ वेपन्स, यानी कि ढेर सारी वेपन्स आपको देखने के लिए मिल जाती हैं जो बिल्कुल अलग रहेंगी। सिर्फ इतना ही नहीं, जो आपकी क्लोथिंग है उसको आप लोग गियर बोलते हैं, जो कि बिल्कुल यूनिक लगता है और उसके कई फायदे भी हैं। फॉर एग्जाम्पल आपके पास में स्पेशल एबिलिटीज आ जाती हैं जिनका आप लोग यूज करेंगे गेम के दौरान, और इसका जो गेम प्ले रहेगा वो बिल्कुल डिफरेंट लगता है। साथ ही साथ में ये अच्छी स्टोरी लेकर के आप लोगों के लिए आता है जो कि हर एक यूजर को खेलने में काफी इंटरेस्ट जगाएगी। यानी कि अगर आप लोग एक अच्छा story based first person shooting game ढूंढ रहे थे तो ये ट्राई करना। बात करते हैं सिस्टम रिक्वायरमेंट्स की, तो यहाँ पर आपको प्रोसेसर चाहिए core two duo two point eight gigahertz तक का, रैम चाहिए सिर्फ और सिर्फ टू जीबी की, ग्राफिक्स कार्ड चाहिए D X compatible five hundred twelve M B का, यानी कि थोड़ा सा ग्राफिक्स कार्ड मेमोरी यहाँ पर चाहिए होगी। एंड बात करते हैं फाइल साइज, तो वो रहने वाला है एटीन जीबी का, क्योंकि ये थोड़ा सा लेटेस्ट गेम है, इसका फाइल साइज भी ज्यादा है और रिक्वायरमेंट्स भी हल्की सी ज्यादा है। और चलिए अब हम लोग बात करते हैं सीरीज के फिफ्थ गेम की जो निकल करके आता है Uprising forty four the Silent Shadows. Uprising forty four इस गेम को एक बड़ा ही अच्छा गेम माना जाता है स्ट्रेटेजी एंड स्टील्थ कैटेगरी के अंदर। क्यों भला, आइए मैं आप लोगों को बताता हूँ। यहाँ पर आप लोगों को थर्ड पर्सन एक्शन देखने के लिए मिल जाएगा। ये काफी अच्छी चीज है क्योंकि अभी तक हम लोग फर्स्ट पर्सन गेम्स के बारे में बातें कर रहे थे। इस गेम में आप लोग रियल टाइम में स्ट्रेटेजीज बनाते हैं, अपनी साजिशें रचेंगे जिनके खिलाफ यूज करेंगे आप लोग दुश्मनों के। होता क्या है, थर्ड रीच एक पार्टी है, एक फोर्स है जो आपके खिलाफ बहुत सारे प्लान्स करती है और उनको नाकाम करने के लिए आप लोगों को स्ट्रेटेजीज बनानी होगी, छुपके छुपके अपने मिशंस को कंप्लीट करना होगा। अगर इस तरीके के स्टील्थ एंड स्ट्रेटेजी वाले गेम्स आप लोगों को अच्छे लगते हैं तो ये ट्राई करना। चलिए बात करें सिस्टम रिक्वायरमेंट्स की, तो यहाँ पर प्रोसेसर आपको चाहिए dual core two point four gigahertz का, then RAM आपको चाहिए टू जीबी की, ग्राफिक कार्ड चाहिए DirectX nine compatible and file size चाहिए फाइव जीबी का, यानी कि पांच जीबी का गेम है। एंड चलिए अब मैं आपको बताता हूँ एक बड़ा ही मजेदार गेम, यानी कि हमारा सिक्स नंबर का गेम जो निकल करके आता है जुरासिक पार्क the game. ये जो गेम है ना, ये आप लोगों को एक ऐसी एडवेंचरस दुनिया में लेकर के चला जाएगा जिससे बाहर निकलना काफी मुश्किल है। अभी तक हम लोग ऐसे गेम्स के बारे में बात कर रहे थे जहां पर आपको शूटिंग मिल जाती है, भले से ही वो फर्स्ट पर्सन हो या थर्ड पर्सन हो, लेकिन इसमें आप लोग जाएंगे एक एडवेंचरस स्टोरी से भरी हुई जर्नी के अंदर, जहां पर आपका सामना होगा डायनासोर से। जी हाँ, चाहे वो किसी भी प्रजाति का डायनासोर ही क्यों ना हो, वो सब आपको काफी अच्छा लगने वाला है। अगर आप लोग जुरासिक पार्क की मूवीज देखा करते थे तो ये गेम एक ना एक बार खेल करके देखिएगा। ये मत सोचिएगा कि इस गेम में डायनासोर्स दिखेंगे तो खेलने में मजा नहीं आएगा। ट्राई करो, स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग है। जब डायनासोर्स आपके किसी करीबी को काट लेंगे उसके बाद जो टर्न लेती है स्टोरी वो बड़ा ही इंटरेस्टिंग रहता है। चलिए बात करें सिस्टम रिक्वायरमेंट्स की, तो यहाँ पर जो प्रोसेसर चाहिए वो है Pentium one point eight gigahertz, ज्यादा नहीं है। रैम की अगर हम लोग बात करें तो टू जीबी, ग्राफिक कार्ड चाहिए DirectX nine compatible and file size रहेगा टू पॉइंट सिक्स जीबी, छोटा सा ही है। और चलिए अब हम लोग बात करते हैं हमारे सेवन्थ गेम की, जो निकल करके आता है ब्लू एस्टेट। ब्लू एस्टेट ये बड़ा ही डार्क एंड फनी गेम है, यानी कि यहाँ पर कुछ ऐसे एलिमेंट्स आएंगे जो आपको देखने में बड़े डरावने से लगेंगे और बीच बीच में ये गेम आप लोगों को हंसाता भी रहेगा। ऐसा क्यों है? क्योंकि इस गेम को बनाया गया है कॉमिक बुक्स के आधार पर। इस गेम की जो कॉमिक बुक राइटर है वो है विक्टर कैल्विशेफ एंड उसी के ऊपर इस गेम को डिजाइन किया गया है। हालांकि ये गेम किसी नॉवल से भी इंस्पायर्ड है, यानी कि इस गेम को प्ले करने में आप लोगों को काफी अच्छी अच्छी झलकियां देखने के लिए मिल जाएंगी। तो अगर आप लोग एक ऐसा गेम ढूंढ रहे थे जो कि थोड़ा सा फनी हो, डरावना भी एक साथ में हो और उसमें शूटिंग करने के लिए मिल जाए, यानी कि मारधाड़ भी हो, तो ये ट्राई करो। बात करते हैं सिस्टम रिक्वायरमेंट्स की, तो वो आपको देखने के लिए मिल जाएंगे processor dual core, RAM two G B, graphics card चाहिए DirectX nine compatible and file size है थ्री जीबी। और मेहरबान कदरदान, अब मैं आपको लेकर के आ चुका हूँ रेसिंग गेम्स की दुनिया में, यानी कि हमारा एट नंबर का गेम जो निकल करके आता है ब्लर। मुझे पता है दोस्तों, पहले मैं आप लोगों को काफी कमाल के रेसिंग गेम्स ऑलरेडी बता चुका हूँ, भले ही वो नीड फॉर स्पीड को बिलोंग करे या फिर किसी और फ्रेंचाइजी को, उन सभी गेम्स को आप लोगों ने ऑलरेडी खेला है। और अगर आपके पास में सिस्टम रिक्वायरमेंट्स कम है, यानी कि एक से दो जीबी की रैम है, ग्राफिक्स कार्ड नहीं है, तो ये रेसिंग गेम आप लोग ट्राई कर सकते हो। इसमें आपको वही एक्सपीरियंस मिलेगा, नीड फॉर स्पीड जैसी ही ग्राफिक्स मिल जाएंगी, लेकिन हर पीसी में चल जाएगा। और इस गेम को बनाया है एक्टिविजन ने, जो आप लोगों के लिए कॉल ऑफ ड्यूटी लेकर के आती है। चलिए खैर बात करें सिस्टम रिक्वायरमेंट्स की, तो यहाँ पर दोस्तों आपके पास में होना चाहिए पेंटियम प्रोसेसर, बहुत ही कम, एंड रैम चाहिए सिर्फ और सिर्फ वन जीबी की, ग्राफिक्स कार्ड ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता है, एंड फाइल साइज है फाइव जीबी। आसानी से डाउनलोड करो, हर पीसी में चलाओ। और आखिरकार चलिए बात करते हैं सीरीज के सेकंड लास्ट गेम की, जो निकल करके आता है स्नो ब्लाइंड। स्नो ब्लाइंड ये एक ऐसा गेम है जिसके अंदर आप लोग को फर्स्ट पर्सन एक्सपीरियंस मिल जाता है, लेकिन इस गेम का जो फर्स्ट पर्सन शूटर है वो आप लोगों को एक बिल्कुल ही नया हैप्टिक फीडबैक प्रोवाइड करेगा, यानी कि जब आप लोग फाइट करेंगे तो आपको ऐसा लगेगा रियलिटी में आप लोग गन चला रहे हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि इस गेम को बनाया है क्रिस्टल डायनेमिक्स ने और वो इसी तरीके की चीजों के लिए जाने जाते हैं। यहाँ पर आप लोगों को खतरनाक टाइप की वेपन्स मिल जाती हैं ऐसी ऐसी वेपन, इस टाइप की मशीन गन्स जो एक ही बार में दस से भी ज्यादा दुश्मनों को छलनी कर सकती हैं। और चलिए बात करें अगर हम लोग सिस्टम रिक्वायरमेंट्स की, तो यहाँ पर प्रोसेसर चाहिए Pentium one point five gigahertz का, बहुत ही कम। रैम चाहिए two fifty six M B जो कि बहुत ही ज्यादा कम है, एंड ग्राफिक्स कार्ड कोई मायने नहीं रखता। फाइल साइज है थ्री जी बी, यानी कि ये गेम बड़ा ही कम साइज का और हर पीसी में चल जाएगा। अगर एक शूटिंग गेम चाहिए हर एक के लिए तो ये ट्राई करो। और देखते ही देखते हम लोग पहुंच चुके हैं सीरीज के लास्ट गेम की तरफ। अगर ये वीडियो आप लोगों ने यहाँ तक देख लिया है तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप हमारे चैनल के प्राइम मेंबर। जल्दी से जाइए करिए इस वीडियो को लाइक, चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो करिए सब्सक्राइब ऐसी वीडियोस और देखने के लिए, क्योंकि मैं वीडियो भले ही कम डालूं लेकिन अच्छी होती है, तो मुझे उम्मीद है आप लोग देखना चाहेंगे, तो जुड़ जाइए इस फैमिली के साथ में। बात करें लास्ट गेम की, वो निकल करके आता है जेनक्स टू वाइट गोल्ड। अब दोस्तों वीडियो का लास्ट गेम है तो धमाकेदार तो होना बनता ही है। क्या आप लोगों ने फार क्राई गेम प्ले किया है? अगर फार क्राई सीरीज का कोई भी गेम प्ले किया है तो आपको याद होगा कि वहां पर जंगल देखने के लिए मिलता है, बीहड़ इलाके मिल जाते हैं, फॉरेस्ट मिल जाता है, वही सब आपको यहाँ पर भी देखने के लिए मिल जाएगा। ओपन वर्ल्ड गेम है, फर्स्ट पर्सन शूटर है, एक्शन रोल प्लेइंग कैटेगरी को बिलोंग करता है, यानी कि सब कुछ जो फार क्राई गेम में है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। मुझे पता है Far Cry one two three हम लोग चला सकते हैं लो एंड पीसी के अंदर, ऑलरेडी कंप्लीट भी कर लिए होंगे। अगर उसके बाद में कुछ चाहिए तो ये गेम ट्राई करो। और बात करो सिस्टम रिक्वायरमेंट्स की, तो प्रोसेसर चाहिए मेरे भाइयों Pentium one point eight gigahertz का, रैम चाहिए सिर्फ और सिर्फ वन जी बी की, ग्राफिक कार्ड चाहिए कोई भी नहीं, DirectX nine compatible, and file size है सिक्स जी बी। हर पीसी में चल जाएगा। फार क्राई का एक अल्टरनेटिव है, ट्राई कर सकते हो। सो, ये थी मेरी आज की वीडियो, I hope आप लोगों को पसंद आई होगी। इस वीडियो के अंदर मैंने फिर से आपको बता दी है दस नए पीसी गेम जो कि अंडररेटेड है। इनमें से ज्यादातर गेम्स के बारे में आप में से नई जनरेशन वालों ने सुना नहीं होगा। यही तो अच्छी बात है, इस वीडियो को देख करके आपको पता चल जाएंगे अपने उस पुराने लैपटॉप में जो आपने पढ़ाई के लिए लिया था या फिर पेरेंट्स ने पढ़ाई के लिए दस से बीस हजार का दिलवा दिया था, क्योंकि आपने जिद करी होगी कि लैपटॉप चाहिए और उन्होंने भाई दस बीस हजार का दिलवा दिया, ग्राफिक्स कार्ड तो उसमें है नहीं, तो भाई उसमें भी आप कुछ गेम्स खेल करके आप लोग एंजॉयमेंट हासिल कर पाओगे। और अगर मेरा एफर्ट अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।